hamas चीफ को अब तक का सबसे बड़ा नुकसान पहुंचा है। ये उसका पर्सनल नुकसान है क्योंकि इज़राइल और hamas की जंग में hamas चीफ के बेटों की मौत हुई है। एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन बेटे एक साथ मारे गए हैं hamas चीफ के। इस्माइल हानिया जिसके बेटों की मौत हुई है, आपको हम बताएं इस्माइल हानिया के पोते की, पोतियों की और बेटी तक की मौत इसी युद्ध में अब तक हो चुकी है। इसके अलावा इस्माइल हानिया के कई रिश्तेदार ऐसे हैं जो इसी युद्ध में मौत के घाट उतारे जा चुके हैं। अब इस्माइल हानिया ये कह रहा है कि बाकायदा उसके बेटों की जो मौत हुई है वो प्लान थी, देखकर अटैक किया गया है, जबकि इज़राइल का ये कहना है कि उसके जो बेटे हैं वो आतंकवादी थे और कुछ बड़ी प्लानिंग की जा रही थी। अब ये जो पूरा मामला है बेटों की मौत को लेकर, अब वो इमोशनल कार्ड भी खेलने की कोशिश कर रहा है। फिलिस्तीन के नागरिकों को, गाजा के नागरिकों को ये बताने की कोशिश इस्माइल हानिया की तरफ से की गई है कि कैसे खून सिर्फ गाजा में जो लोग रह रहे हैं उनके परिवारों का नहीं बह रहा है, उन्हें ही नुकसान नहीं पहुंच रहा है या उन्हें ही सिर्फ जो लोग उनके नहीं मारे जा रहे हैं, बल्कि खुद इस्माइल हानिया के परिवार के लोग भी शहादत दे रहे हैं। इसी शब्द का इस्तेमाल किया गया है इस्माइल हानिया की तरफ से। हालांकि एक रिपोर्ट ये भी दावा कर रही है कि इस्माइल हानिया के बेटे गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहे थे ईद मनाने के लिए और जिस इलाके से उनकी गाड़ी गुजर रही थी वो इज़राइल के कब्जे वाला फिलहाल इलाका है और ऐसे में उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और यही वजह रही कि उसके बेटों की मौत हो गई। लेकिन एक इंटरव्यू में खुद इस्माइल हानिया की तरफ से ये बात बताई गई है कि उसके बेटों की हत्या की गई है और ये इज़राइल की तरफ से की गई है। और उसने ये कहा कि यरूशलेम को बचाने के लिए, अल अक्सा मस्जिद को बचाने के लिए कैसे उसका परिवार शहादत दे रहा है और गाजा के तमाम लोगों की तरह इस वक्त इस्माइल हानिया भी रो रहा है। यह हर बात का जिक्र उसने इंटरव्यू में किया। टेलीफोनिक इंटरव्यू में उसने ये बात भी कही कि इज़राइल ये सोचता है कि गाजा के जो बड़े नेता हैं, जो hamas के बड़े नेता हैं, उन्हें पर्सनल नुकसान पहुंचाकर उनके अपनों को टारगेट करके वो उन्हें इस युद्ध में और हमले करने से रोक सकता है या फिर उनकी जो मांगे हैं वो कुछ कम हो जाएंगी। लेकिन ये समझ ले इज़राइल कि ऐसा नहीं होने वाला है। हमारी जो मांग है हम उस पर डटे रहेंगे और एक इंच भी उससे पीछे नहीं हटने वाले हैं। देखिए, आपको बता दें इस्माइल हानिया फिलहाल hamas प्रमुख है। 2017 से उसे hamas का प्रमुख बनाया गया है। लगातार जितने भी हमले किए जा रहे हैं hamas की तरफ से इज़राइल के ऊपर, उन सब का मास्टरमाइंड भी वो है। हालांकि वो खुद गाजा में नहीं रहता है, कतर में रहता है। जैसे ही उसे hamas प्रमुख बनाया गया था तुरंत उसने कतर का रुख कर लिया था। कई देशों की वो यात्रा कर चुका है, लेकिन गाजा में इस वक्त मौजूद नहीं है। आरोप उसके ऊपर ये लग रहा था कि खुद तो विदेश में बैठा हुआ है, कतर में खुद तो सेफ बैठा हुआ है और गाजा के लोगों की परेशानी बढ़ा रहा है, आम फिलिस्तीनियों को वो मार रहा है। और शायद इसीलिए अब जबकि बेटों की मौत हुई है तब इस्माइल हानिया की तरफ से ये कहने की कोशिश की गई है कि मेरे अपने भी ठीक वैसे ही मर रहे हैं जैसे एक आम फिलिस्तीनी।
तैंतीस हजार फिलिस्तीनियों की अब तक मौत हो चुकी है इस युद्ध के अंदर। इसमें आपको बताएं सत्तर फीसद महिलाएं और बच्चे हैं। ज्यादा संख्या इस युद्ध में मरने वालों की महिलाओं और बच्चों की है और बहुत से आतंकी भी मारे गए हैं hamas के, लेकिन एक बड़ी तादाद वहां रहने वाले आम लोगों की भी है। आतंकियों का अगर हम जिक्र करें तो उनकी संख्या तो तीन हजार पैंतीस सौ ही बताई जाती है, लेकिन इसके अलावा जो आम फिलिस्तीनी है, गाजा पट्टी में रहने वाले लोग हैं, उनकी मौत हो रही है। अभी भी ये युद्ध थम नहीं रहा है। अब hamas को और कितना नुकसान पहुंचता है या इस्माइल हानिया को पर्सनल नुकसान कितना पहुंचता है, वो देखना होगा।